हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग बात करने वाले हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्य पत्रिका संख्या तैंतालीस के बारे में। आज की तिथि है इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पर प्यारे बच्चों आपको अपना नेम, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है। ये कक्षा आठ की और गणित विषय की है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। पर इसके पहले बता दूं कि आप सभी डेली और वीकली बहुत सारे प्राइसेस को जीत सकते हो। बस उसके लिए आपको करना क्या होता है बेटा, आपको करना इतना होता है, वीडियो को कर लेना होता है लाइक, चैनल को कर लेना होता है subscribe, फुल वीडियो को वॉच करते हुए बेटा क्या करना होता है, कमेंट करना होता है और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना होता है। अगर आप ऐसा करते हो तो आप में से कोई तीन लक्की विनर होते हैं जो हमारे यहाँ क्या है डेली विनर बन जाते हैं, और जो बच्चा ये काम पूरे वीक करता है वो वीकली विनर भी बनता है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। राशियों की तुलना, तो राशियों की तुलना जो है इसमें आज हम लोग सीखेंगे। ठीक है, हम अपने आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए बाजार में कुछ बेचने या खरीदने, इस तरह खरीदने और बेचने की प्रक्रिया को लाभ और हानि कहते हैं। ठीक है, कभी लाभ कभी हानि होती है, ना कभी लाभ ना कभी हानि। इस worksheet में लाभ और हानि, कर मूल और विक्रय पर चर्चा करेंगे। क्रय क्या होता है, क्रय मूल क्या होता है, तो जिस कीमत पर हम चीजों को खरीदते हैं उसे क्रय मूल कहते हैं। विक्रय मूल क्या होता है, जिस कीमत पर हम चीज़ों को बेचते हैं। मान लो आप एक दुकानदार हो, आपने एक जो है पार्ले जी का बिस्किट चार रुपए में खरीदा तो ये कर मूल हुआ, और आपने इसको पाँच रुपए में बेचा दूसरे ग्राहक को, वो पाँच, वो जो है पाँच रुपए, वो विक्रय मूल्य हुआ। उदाहरण के रूप में आप समझ सकते हैं कि राम ने साइकिल को पाँच हज़ार रुपये में खरीदा और वही साइकिल उसने पचपन सौ रुपये में बेच दी, तो पाँच हज़ार कर मूल्य हो गया, पचपन सौ विक्रय मूल्य हो गया। अब प्राप्त किया हुआ लाभ हो के नाम से जानते हैं, जो पैसा अधिक प्राप्त करा होगा राम ने इसमें वही लाभ होगा। जैसे पचपन सौ में से पाँच हजार माइनस कर दिए तो पाँच सौ बचे। इस प्रकार से कर मूल जब विकर मूल से ज़्यादा होता है, सॉरी विकर मूल कर मूल से ज़्यादा होता है तो वहाँ लाभ होता है, और विकर माइनस लाभ मूल्य क्या हो जाता है, वही चीज़ कहलाती है हमारी क्या बेटा, वही चीज़ कहलाती है हमारी क्या कहलाती है जाके, वो कहलाती है लाभ। ऐसा ही अगर चार हजार रुपये में बेचा होता तो यहाँ पर क्या होता, हानि होने लगती, क्योंकि पाँच हजार रुपये में खरीद के चार हजार में बेच दिया, एक हजार रुपये की हानि। तो जब विकर कर मूल विकर मूल से ज़्यादा होता है तो हानि होती है। ठीक है, और इन्हीं को हम प्रतिशत में भी निकाल सकते हैं। देखो अब कुछ फॉर्मूले यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे देखो विकर मूल्य पता करना हो हमें तो कैसे करेंगे, कर मूल दिया गया और लाभ दिया गया तो हम इस तरीके से पता कर लेते हैं, कर मूल प्लस एक लाभ बटे सौ। ठीक है, विकर मूल दिया गया तो कर मूल एक माइनस हानि बटे सौ हो जाएगा। ठीक है, लाभ और हानि का प्रतिशत, तो लाभ प्रतिशत बटे बराबर क्या हो जाएगा, लाभ बटे कर मूल्य, ठीक है, और सौ हो जाएगा। हानि बराबर क्या हो जाएगा, हानि कर मूल्य और क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या दिया गया इसमें।
विकर मूल्य को ज्ञात कीजिए जब क्या है, कर मूल्य 1650 है और लाभ कितना है आपका चार परसेंट, तो विकर मूल्य बराबर क्या हो जाएगा, कर मूल्य एक प्लस लाभ बटे क्या है सौ। तो देखो यहाँ पर क्या हो गया हमारा साढ़े छः सौ, ये सोलह सौ पचास आ गए। और यहाँ पर हमने क्या करा, देखो लाभ हमारा चार प्रतिशत था, हमने ऊपर चार लिख दिया, नीचे सौ। अब इनको एलसीएम वगैरह लेके सॉल्व करा तो हमारा सत्रह सौ सोलह आ गया। इसी तरीके से विकर मूल्य को अगर हम देखें तो विकर मूल्य क्या होता है, वो मूल्य होता है जैसे आठ सौ पचहत्तर, हानि इसमें बेटा प्रश्न नंबर दो क्या है, विकर मूल्य ज्ञात कीजिए। इसमें क्या हो जाएगा, विकर कर मूल्य बराबर क्या हो जाएगा आठ सौ पचहत्तर और हानि हमारी बारह प्रतिशत की है, तो विकर मूल्य क्या हो जाएगा, कर मूल्य एक माइनस हानि बटे लाभ हो सौ हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर हम निकालेंगे तो आ जाएगा, ठीक है। अगर लाभ देखो हम ज्ञात करें तो लाभ ज्ञात करना हो तो कैसे करेंगे, तो याद रखिएगा लाभ और हानि का प्रतिशत अगर ज्ञात करना होता है तो हम पहले देखते हैं दोनों में हो क्या रहा है। जैसे कर मूल्य और विकर मूल्य दिया गया तो विकर मूल्य जाना है तो लाभ हो रहा है यहाँ पर, तो लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है, लाभ बटे कर मूल्य, ठीक है। और देखो लाभ हमारा कितना हुआ, हमने ऊपर से निकाला नब्बे, तो नब्बे बटे एक सौ छः सौ बीस गुणे सौ कर दिया तो साढ़े चौदह प्रतिशत का लाभ हो गया, ठीक है। तो प्रश्न नंबर चार देखिए क्या दिया गया, यहाँ प्रश्न नंबर चार दिया गया कि लाभ और हानि प्रतिशत ज्ञात करिए, ठीक है। जब कर मूल्य है छः सौ पचहत्तर और विकर मूल्य क्या है छः सौ तीस, तो यहाँ पर देखेंगे आप कि विकर कर मूल्य जो है वो ज़्यादा हो जाएगा विकर मूल्य से, ठीक है, तो इसलिए हानि हो रही होगी तो हम माइनस करेंगे और यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा हानि बटे कर मूल्य, ठीक है। तो चार सौ पैंतालीस बटे छः सौ पचहत्तर गुणे दस यहाँ सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसमें और सॉल्व करते हैं इसको। देखो बेटा यहाँ पर क्या हुआ, हानि और लाभ प्रतिशत ज्ञात करना है। पहला प्रश्न क्या है हमारा, बारह सौ क्या है हमारा कर मूल्य है, विकर मूल्य हमारा बारह सौ पचास है। तो चलिए इसका उत्तर मैं आपको निकाल कर दिखाता हूँ। तो बच्चों आप लिखिए, ठीक है, कर मूल्य बराबर बारह सौ और विकर मूल्य बराबर कितना हो जाएगा बेटा, ठीक है, मूल्य बराबर बारह सौ पचास, ठीक है। तो लाभ बराबर कितना हो जाएगा, लाभ बराबर देखो यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, लाभ बराबर हम बोल सकते हैं देखो कर मूल्य, ठीक है, चाहो तो इंग्लिश में भी लिख सकते हो बेटा, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, सिंबल्स वही रहते हैं, ठीक है। माइनस कर दो इसमें से विकर मूल्य, ठीक। इसके बाद आप देखोगे 1250 में से 1200 माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, बारह सौ पचास रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा। तो पचास रुपए का जब प्रॉफिट हो रहा है तो बेटा लाभ प्रतिशत बराबर कितना हो गया, तो देखो लाभ प्रतिशत बराबर हो गया, ठीक है, लाभ बटे में क्या हो गया, लाभ बटे में, ठीक है, कर मूल्य हो गया, ठीक है, कर मूल्य हो गया, ठीक है, तो कर मूल्य हो गया, तो यहाँ पर क्या हो गया बारह, यहाँ पर पचास बटे में कितना हो गया बारह सौ, डबल जीरो से डबल जीरो काट दिया, फोर पॉइंट सिक्स वन सिक्स हो गया, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, कर मूल्य बराबर हो गया सौ और विकर मूल्य बराबर ढाई सौ है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं।
तो बेटा इसका क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पर हमारा निकल के आएगा, देखो कर मूल्य हमारा कितना है, ठीक है, कर मूल्य जो है, और ये हो गया हमारा विक्रय मूल्य। देखो कर मूल्य हमारा जो है वो हमको दिया गया है, ठीक है, वो दिया गया है हमें बेटा सौ, और विक्रय मूल्य हमें कितना ढाई सौ दिया गया है। अब हमें लाभ हो रहा है यहाँ पर, तो लाभ बराबर हमारा कितना हो जाएगा, लाभ बराबर हो जाएगा, ठीक है, ढाई सौ माइनस सौ यानी कि हमारा हो गया डेढ़ सौ। लाभ प्रतिशत बराबर बेटा हमारा क्या हो जाएगा, लाभ प्रतिशत बराबर हो जाएगा लाभ, ठीक है, और बटे में क्या हो जाएगा बेटा जाके, बटे में हो जाएगा हमारा कर मूल्य, ठीक है। इसके बाद क्या हो जाएगा, डेढ़ सौ बट्टे में सौ हो जाएगा, काटेंगे इसको हम, क्या है डेढ़ सौ बट्टे में सौ हो जाएगा, डेढ़ सौ प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो प्यारे बच्चों अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न देखो हमारा हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर दिया गया है आठ सौ सत्तर और विक्रय मूल्य हमें सात सौ पचास दिया गया। तो यहाँ पर आप देखोगे बेटा कि यहाँ पर क्या हो रहा है, हानि हो रही है, ठीक है, यहाँ क्या हो रही है, हानि हो रही है। चलिए मैं आपको यहीं पर करा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रही है बेटा, हानि हो रही है, ठीक है, और हानि बराबर हमारा क्या हो जाएगा, हानि बराबर हो जाएगा, देखो, ठीक है, हमारा हो जाएगा जाके कर मूल्य माइनस कर दो इसमें से विक्रय मूल्य को या विमूल्य। तो कर मूल्य हमारा सात आठ सौ सत्तर था, माइनस करेंगे इसमें से विक्रय मूल्य को जो पाँच सौ पचास है, ठीक है, तो हमारा कितना बच जाएगा यहाँ से, हमारा देखो बचेगा बीस, ठीक है, और तीन, तीन सौ बीस। तो तीन सौ बीस रुपए की हानि हो रही है, तो हानि प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, हानि प्रतिशत बराबर हो जाएगा कर, हानि प्रतिशत बराबर हो जाएगा, ठीक है, हानि प्रतिशत बराबर हानि बटे में, ठीक है, हानि बटे में क्या हो जाएगा बेटा आपका, हानि बटे में कर मूल्य और गुणे सौ। तो यहाँ कितना हो गया, हानि तीन सौ बीस रुपए की बटे में सौ, बटे में विक्रय मूल्य हमारा कितना है पाँच सौ, सॉरी आठ सौ सत्तर और गुणे में सौ, काट देंगे बेटा जीरो से जीरो, ठीक है, और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, ये जीरो से जीरो कट जाएगा। उसके बाद हम क्या है इसको, तो बेटा जब इसको सॉल्व कर लेंगे जितना मैंने कराया, उसके बाद आ जाएगा चौंतीस पॉइंट, ठीक है। तो बेटा वो सब सॉल्व करने के बाद हमारा सॉरी कितना आ जाएगा, सैंतीस पॉइंट, ठीक है, चार प्रतिशत। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा अगला प्रश्न हमारा क्या है, प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार दिया गया है, कर मूल्य दिया गया नौ सौ अस्सी और विक्रय मूल्य हमें दिया गया है आठ सौ अस्सी। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो बेटा ये क्या हो जाएगा, ये है आपका कर मूल्य, ठीक है, कर मूल्य आपका कितना दिया गया है, यहाँ पर दिया गया नौ सौ, आठ सौ, सॉरी नौ सौ अस्सी, ठीक है, और विक्रय मूल्य जो आपका है बेटा वो कितना दिया गया है, वो दिया गया है आठ सौ अस्सी। अब देखो हानि बराबर कितना हो जाएगा, हानि बराबर आपका हो जाएगा बेटा, ठीक है, कर मूल्य और माइनस में कितना हो जाएगा, विकर मूल्य कर दो। तो 980 में से 880 को माइनस कर देंगे तो हमारा 100 बच जाएगा। हानि प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा बेटा, हानि प्रतिशत बराबर हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर हानि प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, देखो हानि प्रतिशत बराबर आप क्या हो गया जाके यहाँ पर देखो कर मूल्य, ठीक, बटे में, सॉरी हानि बटे में, हानि बटे में कर मूल्य, तो 100 बटे में 980 कर देंगे, जीरो से जीरो काट देंगे, बचा क्या हमारा दस पॉइंट दो जीरो प्रतिशत। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो बेटा अगला प्रश्न आपका क्या है, कर मूल्य और विकर मूल्य। कर मूल्य 540 दिया गया, विकर क्या दिया गया 550। तो बेटा कर मूल्य हमारा कितना हो गया, कर मूल्य देखो दिया गया 540, विकर मूल्य कितना हो गया बेटा यहाँ पर, विकर मूल्य हो गया 550। तो यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा आपको दिख रहा होगा कि लाभ हो रहा है, ठीक है। जब लाभ हो रहा है तो हम क्या करेंगे, कर मूल्य माइनस विकर मूल्य करेंगे, 540 में से 550 को माइनस करेंगे 10 आएगा। लाभ प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा बेटा, लाभ प्रतिशत बराबर हो जाएगा लाभ बट्टे में, ठीक है, लाभ बट्टे में क्या हो जाएगा बेटा आपका विकर मूल्य हो जाएगा, सॉरी विकर मूल्य बता रहा हूं मैं, लाभ बट्टे में क्या हो जाएगा कर मूल्य हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा 10 बट्टे में 540, जीरो से जीरो काट देंगे, हमारा कितना बचेगा बेटा 1.85। तो बेटा आगे प्रश्न क्या दिए गए हैं, विकर मूल्य ज्ञात कीजिए जब हमें कर मूल्य क्या दिया गया हो, ठीक है। तो कितना दिया गया कर मूल्य, देखो कर मूल्य दिया गया नौ सौ पंद्रह और लाभ दिया गया आठ प्रतिशत। दूसरा प्रश्न क्या है जिसमें कर मूल्य दिया गया नौ सौ और क्या दिया गया है पाँच प्रतिशत लाभ। तो चलिए दोनों का सॉल्यूशन एक साथ देखते हैं। तो बेटा यहाँ पर लिख लीजिएगा, ठीक है, लिखिएगा कर मूल्य। तो बेटा लिखिएगा कर मूल्य बराबर नौ सौ पंद्रह, ठीक है, लाभ बराबर कितना हो गया, लाभ बराबर आठ हो गया। फिर यहाँ पर क्या हो गया, विकर मूल्य बराबर कितना था, विकर मूल्य बराबर हो गया बेटा कर मूल्य, ठीक, और यहाँ पर लाभ। तो अब यहाँ पर आप देखोगे, ठीक है, ये कितना हो जाएगा बेटा, इसके बाद आप यहाँ पर देखोगे 915 प्लस आठ प्लस एक प्लस आठ बटे सौ, यहाँ पर क्या हो गया नौ सौ पंद्रह एक सौ आठ बटे सौ, और भाग करेंगे तो नौ सौ अट्ठासी पॉइंट, ठीक है, दो, ठीक है, रुपए इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न अगर हम इसका देखें तो अगला प्रश्न हमारा क्या है आपको दिखेगा, यहाँ पर क्या है, कर मूल्य है।
ठीक है, और ये क्या है हमारी बेटा, हानि है, सॉरी ये क्या है हमारा लाभ है, क्या है बेटा, लाभ। तो हमारा विक्रय मूल्य बराबर कितना हो गया, विक्रय मूल्य बराबर हो गया, ठीक है, विक्रय मूल्य बराबर हो गया कर मूल्य और यहाँ पर लाभ। ठीक, इसके बाद आप देखोगे यहाँ 900 प्लस एक प्लस पाँच बटे सौ हम लिख देंगे, फिर यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो 105 बटे सौ गुणे नौ सौ हो जाएगा और 9 गुणे एक सौ पाँच करेंगे तो 945 इसका आंसर आ जाएगा। इसके बाद बेटा अगला प्रश्न क्या दिया गया, देखो कार्य मूल्य ज्ञात कीजिए अगर जब विक्रय मूल्य क्या है आपका 915, ठीक, 1596 है और लाभ क्या है 12% है। ठीक है, कार्य मूल्य ज्ञात करिएगा आपको जब 915 हो और 5% लाभ हो, और विक्रय मूल्य ज्ञात करना है, विक्रय मूल्य हमारा जब 2431 है और हानि 6% है। तो इन तीनों को एक साथ हम देख लेते हैं सॉल्यूशन। चलिए तो बेटा ये क्या है, ये हमारा है विक्रय मूल्य और ये क्या है लाभ। अब देखिए हमें क्या निकालना है, हमें विक्रय मूल्य दिया गया है और क्या है ये हमारा क्या है कर मूल्य है और ये क्या है लाभ। तो बेटा क्या हो जाएगा यहाँ पर देखो पाँच सौ छियानबे, ठीक है, और यहाँ पर आप विक्रय मूल्य लिखोगे और प्लस एक प्लस बारह बटे में सौ, तो यहाँ पर विक्रय मूल्य हो जाएगा, ठीक है, विक्रय मूल्य बराबर आपका क्या आ जाएगा पाँच सौ छियानबे, यहाँ एक सौ बारह बटे सौ हो जाएगा। फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा विक्रय मूल्य हो जाएगा, ठीक, सॉरी कर मूल्य हो जाएगा, ठीक, बारह सौ छियानबे बट ऊपर गुणे में सौ हो जाएगा, नीचे बटे में एक सौ बारह हो जाएगा और विक्रय मूल्य चौदह सौ पच्चीस आ जाएगा। इसी तरीके से नीचे आएंगे तो नीचे हमें क्या दिखेगा, हमें दिखेगा विक्रय मूल्य हमारा क्या दिया गया नौ सौ पंद्रह। हमें क्या हो रही है, हमें लाभ हो रहा है तो हम लाभ लिख देंगे, फिर वही फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है, यहाँ फॉर्मूला क्या लग जाएगा, यहाँ पर लिख जाएगा, ठीक है, कर मूल्य बराबर, ठीक है, विक्रय मूल्य, सॉरी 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 फॉर्मूला क्या लगेगा, विक्रय मूल्य, देखिए ये क्या है विक्रय मूल्य, ठीक है, ये है कर मूल्य प्लस लाभ बटे में सौ, फिर यहाँ पर नौ सौ पंद्रह, फिर यहाँ पर लिख दीजिएगा आप कर मूल्य बराबर कितने, कर मूल्य क्या हो गया एक प्लस पाँच बटे सौ, इसके बाद पंद्रह, ठीक, यहाँ सीपी का मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर कर मूल्य हो जाएगा, ठीक है, एक सौ पाँच बटे में सौ हो जाएगा, और कर मूल्य बराबर क्या हो जाएगा एक सौ पंद्रह, पंद्रह, नौ सौ पंद्रह गुणे में सौ बटे में एक सौ पाँच, और भाग भाग करके हमारा आंसर कितना आ जाएगा सत्तासी, आठ सौ इकहत्तर पॉइंट बयालीस रुपए। आगे देखिए क्या बोला गया, आगे देखो दिया गया है भाई, इसमें दिया गया है, ये आपको दे दिया गया है बेटा विक्रय मूल्य, और आपको क्या हो रही है अब, हानि हो रही है। क्या हो रही है बेटा, हानि हो रही है। तो विक्रय मूल्य बराबर आपका क्या हो जाएगा, देखो यहाँ दिया गया विक्रय मूल्य बराबर कर मूल्य एक माइनस, ठीक है, आपको हानि बटे में सौ, ठीक है। फिर आप यहाँ से करोगे चार सौ इकतीस, चौबीस सौ इकतीस, यहाँ पर विक्रय मूल्य कर मूल्य एक माइनस छः बटे में सौ, फिर चौबीस सौ इकतीस, चौबीस सौ इकतीस विक्रय मूल्य, ठीक है, यहाँ पर क्या हो गया चौरानबे बटे में सौ, फिर विक्रय कर मूल्य बराबर कितना हो गया चौबीस सौ इकतीस गुणे सौ बटे में चौरानबे, और सीपी यानी कि विक्रय मूल्य बराबर कितना हो गया पच्चीस सौ छियासी पॉइंट सत्रह रुपए। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा आगे आपकी ये कार्यपत्रिका क्या होती है यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना, ज्यादा से ज्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।